Alright guys, so this is Raja Ajith on my screen and इनको सब लोग जानते हैं इनके कोर की वजह से या फिर इनके शोल्डर्स की वजह से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, बहुत सारे लोग इनके चेस्ट को क्रिटिसाइज करते हैं, बट दोस्तों एक चैंपियन के पीछे का जो स्ट्रगल होता है, या फिर मैं कह सकूंगा कि स्ट्रगल हर किसी के पीछे होता है, बट इनके पीछे एक इंसिडेंट था जो कि उनको मेंटली फिजिकली अलाउ नहीं करता था कहीं भी जिम करने में, एंड उनको कभी लगा नहीं था कि आज जिस मुकाम पे वो है वो मुकाम कभी वो पाएंगे या फिर उसको अचीव करेंगे। तो दोस्तों ये है raja Ajith. एंड जैसे कि ऊपर ऊपर से मैं बताऊं फर्स्ट ऑफ ऑल, तो raja Ajith ने 2021 में प्रो कार्ड जीता बॉम्बे में, एंड उसके बाद उन्होंने अब तक 3 प्रो शोज में कंप्लीट किया है। So come on guys, let's go. तो चलते हैं अभी उनके लाइफ स्टोरी के बारे में। And guys this is totally real facts जो कि मैं बताना चाह रहा हूँ, एंड I hope कि आप सारे लोग इससे मोटिवेट जरूर होंगे। दोस्तों बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसा कहते हैं कि उनका एज 28 है या फिर 29 है, बट वो खुद अपने इंस्टा बायो में लिखते हैं कि 26। तो दोस्तों इस पे हम ट्रस्ट करते हैं बिकॉज वो खुद ही बताते हैं कि उनका 26 रनिंग एज है। तो गाइज अगर चाइल्डहुड की बात की जाए देन उनका बचपन भी ऐसे गुजरा जैसे नॉर्मल बच्चों का गुजरता है, बट वो स्टार्टिंग से एजुकेशन में बहुत आगे थे, बहुत वो शार्प थे। जैसे कि जो करिकुलर एक्टिविटीज़ होती है या फिर educational एक्टिविटीज़ होती है वो हमेशा उसमें पार्टिसिपेट करते थे एंड वो बहुत उसमें सक्षम थे या फिर कह सकते हो आप सक्सेसफुल थे। एंड उनकी जो ग्रास्पिंग पावर थी वो स्टार्टिंग से बहुत हाई थी। सो, इसकी वजह से उन्होंने आगे जाके एमबीबीएस करने का सोचा है। एंड आप सबको पता है कि वो अभी डेंटिस्ट भी है। तो जैसे उन्होंने प्राइमरी स्कूल के लिए अपने वेल्लमल एक मैट्रिक स्कूल है उसमें उन्होंने एडमिशन लिया था एंड वहाँ से उन्होंने अपना प्राइमरी स्कूल ख़त्म किया। उसके बाद उनको लगा कि वो बहुत शार्प है पढ़ाई में एंड डेफिनेटली वो कुछ कर सकते हैं एजुकेशन में आगे जाके। तो उन्होंने अपने क्रिएटिविटी को ढूंढा एंड उन्होंने एजुकेशन के लिए, फर्दर एजुकेशन के लिए उन्होंने रामचंद्र यूनिवर्सिटी में एमबीबीएस के लिए अप्लाई किया। तो जो उनका एमबीबीएस का सफर होता है वो चालू होता है 2013 में एंड 2019 में वो ऑफिशियली एमबीबीएस बनते हैं एंड उन्होंने कुछ एक दो इंटर्नशिप्स भी करी थी इस दौरान। बट दोस्तों इस दौरान उनके साथ बहुत बड़ा एक इंसिडेंट हुआ था जिसको कि आप एक टर्निंग पॉइंट भी कह सकते हो या फिर एक डिप्रेसिंग पॉइंट भी कह सकते हो mentally and physically too. Because जब वो 2016 में थे वो तभी से वर्कआउट करने में, उनका जिम करने में बहुत ज़्यादा पैशन था, तब उन्होंने वर्कआउट चालू करा था। एंड जैसे कि कॉलेज में वो हॉस्टल में रहते थे तो कॉलेज में जो कॉम्पिटिशन होता था वेट लिफ्टिंग वगैरह उसमें वो पार्टिसिपेट करते थे, उसको जीतते थे भी वो। 2016 में जब कॉम्पिटिशन हुआ था बेंच प्रेस का, तब उन्होंने कम्पीट किया था एंड 120 केजी उठाकर उन्होंने वो चैंपियन ओवरऑल जीता था। तो उसके बाद 2017 के लिए वो फिर से ट्राई कर रहे थे अपने कॉलेज कंपटीशन के लिए एंड उनका टारगेट इस बार 130 केजी था बिकॉज 2016 में उन्होंने 120 केजी उठाया था। तो वो 130 केजी के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे कॉम्पिटिशन के 4 दिन पहले कॉलेज हॉस्टल जिम में एंड उन्होंने अच्छी तरीके से वार्म अप नहीं किया था, एक ही सेट वार्म अप का किया था एंड उसके बाद इमीडिएटली उन्होंने 130 केजी अटेम्प्ट करने का सोचा एंड उनको गाइज वहां पे एक बहुत मेजर इंजरी हो गई जो कि पेक मेजर टेंडन टियर उनको हुआ था चेस्ट में। तो काफी सारे लोग उनको चेस्ट में क्रिटिसाइज करते थे या फिर कहते थे कि गायनो है। दोस्तों उनके साथ एक बहुत बड़ा हादसा हुआ था। आई थिंक आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा बट बहुत सारे लोग नहीं जानते, तो आज इसके बारे में हम क्लियर करते हैं।
तो उनका पेन बहुत हो रहा था एंड जो पेन था वो बियरेबल नहीं था, तो उसके लिए वो डॉक्टर के पास गए एंड डॉक्टर ने उनको कहा कि ये चार महीने के अंदर अपने आप ही ठीक हो जाएगा। बट जैसे कि उनको कंप्लीट करना था, वो बोले कि मैं इतना देर तो नहीं रुक सकता, तो डॉक्टर ने सर्जरी के लिए उनको सजेस्ट किया। बट फिर भी उनके एग्जाम्स थे आने वाले छः महीने में एंड जैसे कि सर्जरी के बाद डॉक्टर ने उनको तीन महीने का बेड रेस्ट भी कहा था, तो डेफिनेटली वो एग्जाम्स को इग्नोर नहीं कर सकते थे, तो उन्होंने प्रायोरिटी अपने एग्जाम को दिया एंड उन्होंने एक साल बाद सर्जरी करने का प्लान किया। तो डेफिनेटली यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो कि उनका डेडिकेशन कितना था अपने एजुकेशन के प्रति। मतलब उनको फर्स्ट ऑफ ऑल अपना जो फर्स्ट एम है लाइफ में वो उनको अचीव करना था, जैसे कि उनको एमबीबीएस के एग्जाम पूरी करनी थी एंड एमबीबीएस की डिग्री उनको लेनी थी। तो उन्होंने एग्जाम्स किए एंड एग्जाम्स के ऊपर अपने हेल्थ को प्रायोरिटी उन्होंने नहीं दी एंड वो प्लान करते सर्जरी 2018 में। तो उन्होंने इमीडिएटली वहां से पूरा एक साल जिम के लिए ऑफ लिया एंड वो ओनली स्टडी करते थे, अपने आने वाले एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे थे। तो ऐसे ऐसे करके एग्जाम खत्म हो गया, उनको डिग्री मिल गई एंड 2018 में वो सोचते सर्जरी करने का, बट गाइस बहुत लेट हो चुका था एंड जो सेल्स थे वहाँ के वो सेल्स डेड हो चुके थे एंड जैसे कि वहाँ पे ब्लड फ्लो भी अच्छा खासा नहीं हो रहा था, ब्लड फ्लो डिक्रीज हुआ था वहाँ का। तो गाइस इसके बाद भी उनकी सर्जरी हो गई। 2018 में अक्टूबर में उनकी सर्जरी होती है एंड डॉक्टर सर्जरी के बाद उनको तीन महीने की बेड रेस्ट के लिए सजेस्ट करते हैं एंड वो तीन महीने का बेड रेस्ट लेते हैं, मतलब फेब 2019 तक। एंड उसके बाद धीरे धीरे वो फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाने लगते हैं बिकॉज उनका एक फिटनेस गोल भी था, एक उनकी चाह थी फिटनेस की तरफ, तो डेफिनेटली वो उसको इग्नोर नहीं कर सकते थे, उसको बाजू में वो नहीं रख सकते थे। तो डेफिनेटली उन्होंने फिजियो के पास गए, थोड़ा थोड़ा एक्सरसाइज किया, उसके बाद उनकी बॉडी अच्छी लगने लगी एंड उनको जो पेन था उनका वो कम होते गया। तो उन्होंने जिम चालू कर दिया एंड धीरे धीरे वेट उठाना चालू कर दिया। तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि गाइस उनके अदर बॉडी पार्ट में बहुत अच्छी तरीके से गेन हो रहा है फास्टली, बट उनकी चेस्ट ग्रो नहीं हो रही है। तो आने वाले बहुत समय तक गाइस यही हुआ उनके साथ, जब उन्होंने ऑफिशियली कंप्लीट करना भी चालू कर दिया तब भी उनकी चेस्ट ग्रो नहीं हो रही थी बिकॉज गाइस वहाँ पे जैसे उन्होंने बताया था सेल्स डेड हो गए थे या फिर ब्लड फ्लो अच्छा नहीं हो रहा था। बट दोस्तों अगर अभी की बात करें 2022 की, देन उन्होंने बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट किया है चेस्ट में एंड जैसे कि उनके जो मेडिसिन रहती है या फिर उनकी जो ट्रीटमेंट रहती है वो चालू है एंड इसकी वजह से उनकी chest proper back in shape आ रही है। एंड गाइस ओवरऑल बॉडी को कहते हैं ना उनकी शोल्डर डोमिनेट करते हैं, बट स्टिल अभी उनकी चेस्ट भी ग्रो हो रही है। मुझे लगता है कि ओवरऑल अभी प्रोपोर्शनल उनकी बॉडी दिखने लगी है। So guys if any one of you have this problem guys, then मैं इस स्टोरी से यही बताना चाहूंगा कि आप धीरे धीरे वेट को बढ़ाना वर्कआउट करते समय, बिकॉज जो के वो टिश्यूज होते हैं वो लिटिल फ्रैगल होते हैं, मतलब वो नाजुक होते हैं, डेलिकेट होते हैं। तो धीरे धीरे आप अपनी ग्रोथ चालू करना, अपना जो वेट होता है वो बढ़ाना। तो दोस्तों 2018 का उन्होंने पूरा गैप लिया था या फिर उसके सर्जरी के बाद 2019 में उन्होंने लास्ट में कंप्लीट करना चालू कर दिया एंड छोटे छोटे कॉम्पिटिशन्स में उन्होंने मेडल लाना अचीव कर दिया। बट दोस्तों यहाँ पे मैं उनके जो हाईलाइटेड कॉम्पिटिशन है उनकी बात करूंगा बिकॉज इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं थी। तो उनकी जो लाइफ की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी वो 2019 में उन्होंने मिस्टर पंजाब जीता था, फर्स्ट आए थे उसमें मेंस फिजिक में। उसके बाद गाइज 2020 में वो मिस्टर इंडिया में फर्स्ट आते हैं एंड उसके बाद 2021 में नरेश सूर्या क्लासिक भी खेलते हैं, उसको ओवरऑल जीतते हैं। फिर उसके बाद 2021 में गाइज वो प्रो कार्ड के लिए खेलते हैं शेरू क्लासिक मुंबई एंड उसको ओवरऑल जीतते हैं। यहाँ पे उनको मिलता है अपने लाइफ का प्रो कार्ड एंड उनको एक डायरेक्शन मिलता है कि एक ही अभी आगे से जाके एक ही फेडरेशन में खेलना है एंड ओलंपिया के लिए खेलना है। तो डायरेक्टली वो थाईलैंड प्रो के लिए कम्पीट करते हैं 2022 में, जैसे कि आप सब लोग ने देखा होगा। एंड वहाँ पे उनका पीक जो होता है वो मिस हो जाता है एंड उसकी वजह से उनकी थर्टीन पोजीशन आती है, बट फिर भी वो डिमोटिवेट नहीं होते। फिर से वो मॉन्स्टर्स प्रो जिम करके एक शो हुआ था, प्रो शो हुआ था साउथ कोरिया में, तो वो वहाँ पे कम्पीट करने गए थे एंड उनकी वहाँ पे फोर्थ पोजीशन आई थी। एंड मुझे लगता है वो उनकी लाइफ का सबसे बेस्ट फॉर्म था, बेस्ट शेप था। एंड अभी जो इंडिया प्रो हुआ था उसमें तो उनको डेफिनेटली कम्पीट करना था बिकॉज इंडिया में हो रहा है फर्स्ट टाइम एंड सारे लोग कम्पीट कर रहे थे, तो डेफिनेटली raja Ajith ने भी कम्पीट किया था। एंड यहाँ की उनकी पोजीशन आती है एट्थ पोजीशन, बिकॉज यहाँ पे भी उनका जो पीक होता है थोड़ा बहुत मिस हुआ था, थोड़ी बहुत वाटर होल्ड किया था बॉडी ने, बट स्टिल गाइस उस बंदे के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है बिकॉज उनकी फिजिक अपने मॉन्स्टर प्रो जिम में देखी है। गाइस सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड है अपने कोर की वजह से एंड अपने शोल्डर की वजह से, बिकॉज जो उनका वी टेपर आता है एंड जो उनका एक फ्रेम आता है गाइस नेक्स्ट लेवल पे जाता है। तो दोस्तों मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि अगर आने वाले टाइम में वो चार पाँच के जी मसल ऐड करते हैं अपने ओवरऑल बॉडी में एंड बैक में थिकनेस ऐड करते हैं, देन डेफिनेटली प्रो शो जीतना तो उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। एंड ओलंपिया में टॉप फाइव आना आने वाले दो तीन साल में उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी, बिकॉज उनके पास उनका कोर सेक्शन है one of the strongest point. And जैसे कि मेंस फिजिक में कोर को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी होती है, इसकी वजह से अली बिलाल शो जीत रहे हैं। तो डेफिनेटली आने वाले टाइम पे वो अली बिलाल के साथ भी कम्पीट कर सकते हैं बिकॉज उनका शोल्डर का रेशो है वो अली बिलाल से बहुत ज़्यादा है, बट स्टिल जो छोटी छोटी कमी है उस पर वो काम करेंगे। एंड मुझे लगता है कि अभी सात आठ महीने का वो ऑफ सीजन लेंगे, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करेंगे और उसके बाद वो कम्पीट करेंगे। तो गाइज ये थी उनकी ओवरऑल लाइफ स्टोरी। एंड दोस्तों जैसे कि हर किसी को पेक टेयर नहीं होता, बट जिसको होता है गाइज वो आगे अपनी जर्नी कंटिन्यू नहीं कर पाता बिकॉज वो इतनी ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकता। प्रोफेशनल बॉडी बिल्डिंग उन्होंने स्विच किया डायरेक्टली करियर अपना। तो गाइज मुझे लगता है ये अपने अपने बहुत बड़ी रिस्क थी एंड बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट भी था उनके लाइफ में। एंड यही उनके करेज को दिखाता है कि how much courageous he is and उन्होंने रिस्क लिया एंड वो खरे भी उतरे अपने जो उन्होंने डिसीजन लिया था। सो गाइज यही उनके लाइफ स्टोरी थी एंड यही रिसर्च मैंने किया था उनके बायोग्राफी पे, उनके पर्सनल लाइफ में। तो दोस्तों इंडिया में बहुत सारे प्रो है बट raja Ajith सबसे डिफरेंट क्यों है ये स्टोरी से हमें पता चलता है। And he is very consistent, he is very focus. And सबसे इंपॉर्टेंट बात गाइज, ये कभी भी किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आते या फिर किसी भी कंट्रोवर्शियल चीज़ पे अपना रिव्यू नहीं देते because he is always focused and उनका फोकस क्लियर है, उनका विजन क्लियर है कि उनको ओलंपिया में जाना है एंड ओलंपिया जीतना है। So if Raja Ajith is watching this biography, this uh, personal story which I am sharing on YouTube, then I am grateful to you and I have huge respect for you in my heart and all the best for your future and all the best for your upcoming shows and hope you will soon qualify for the Olympia. So thank you so much for watching it and guys, channel को subscribe करना है, उसके बाद वीडियो को लाइक भी करना है एंड उसके बाद बेल आइकॉन भी प्रेस करना है। So thank you so much for watching it and see you soon, love you all.